तो मैं आता हूं सीधा पॉइंट पर। मैं आपको बिल्कुल न्यू ट्रिक बताऊंगा और ये ट्रिक सभी Android फ़ोन में काम करेगी। आपका फ़ोन नया हो या पुराना, सभी फ़ोन में आप 24 घंटे ऑनलाइन रहकर सभी लोगों को ऑफलाइन दिखाई देंगे। मैसेज पर Single Tick लगेगा। अगर कोई भी बंदा आपको मैसेज करता है तो उसके मैसेज पर सिर्फ Single Tick लगेगा, डबल टिक नहीं लगेगा, जबकि आपके फोन में इंटरनेट ऑन रहेगा। आप अपनी पढ़ाई कीजिए, अपना काम कीजिए, आपको जो भी इंटरनेट यूज करना है, जिस भी ऐप में यूज करना है, आप अपने फोन में यूज कर सकते हैं। लेकिन आप WhatsApp पर सभी लोगों को ऑफलाइन दिखाई देंगे, क्योंकि कोई भी अगर आपको मैसेज करता है तो मैसेज पर सिर्फ Single Tick लगेगा। ये ट्रिक यूज करने के लिए दोस्तों आपको फोन में एक सेटिंग करना होती है, लेकिन वो सेटिंग सभी Android फोन में नहीं होती है, तो कई सारे लोगों को दिक्कत आती है। तो आपको क्या करना है, एक ऐप अपने फोन में डाउनलोड कर लेना है। अगर आप देखना चाहते हैं आपके फोन में सेटिंग है या नहीं, तो आपको एप्लीकेशन पर यानी कि WhatsApp पर एक सेकंड के लिए दबाना है, ऐप इन्फो में जाना है और डेटा यूजेस में जाकर आपको यहाँ पर डिसेबल मोबाइल डेटा को बंद कर देना है और डिसेबल वाईफाई को बंद कर देना है। तो ये ट्रिक WhatsApp पर काम करेगी। लेकिन अगर ये सेटिंग आपके WhatsApp में नहीं है, आपके फोन में नहीं है, तो आपको एक ऐप डाउनलोड कर लेना है। ऐप का नाम है नेट ब्लॉकर। इसका डाउनलोड लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इस ऐप की मदद से भी दोस्तों कोई भी अगर आपको मैसेज करेगा तो मैसेज पर सिर्फ Single Tick लगेगा, डबल टिक नहीं लगेगा। जैसे ही आप ऐप को ओपन करेंगे तो यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर आपको इस तरह से इसे कट कर देना है। नीचे में सेटिंग ऑफ है, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद यहां पर दोस्तों आपको ओके के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद फिर से आपको ओके कर देना है। अब यहाँ पर आपको इसे कैंसिल कर देना है। यहाँ पर आपके मोबाइल की सभी ऐप्स आ जाएगी। आपको थोड़ा नीचे आना है, आपको WhatsApp दिखाई देगा। आपको WhatsApp के सामने इंटरनेट का एक बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है तो एक क्रॉस का निशान आ जाएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब दोस्तों WhatsApp पर इंटरनेट ब्लॉक हो चुका है। अब अगर कोई भी बंदा मुझे मैसेज करेगा तो उसके मैसेज पर Single Tick लगेगा। यहाँ पर मैं आपको लाइव दिखाता हूँ, आप देख लीजिए। यहाँ पर मैं मैसेज कर रहा हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पर Single Tick लग रहा है, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं सिर्फ Single Tick लग रहा है, जबकि मेरे फोन में इंटरनेट ऑन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वाईफाई को मैं यूज कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करके दिखाता हूँ, कुछ ब्राउजिंग करके दिखाता हूँ, तो आप देखेंगे यहाँ पर इंटरनेट काम कर रहा है। यहाँ पर हम कुछ ओपन करते हैं तो आप देखेंगे इंटरनेट काम कर रहा है। लेकिन कोई बंदा अगर मुझे मैसेज करता है, अगर कोई भी मुझे मैसेज करता है तो उसके मैसेज पर सिर्फ Single Tick लगेगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर मैं सेटिंग को बंद कर दूंगा तो आप देखेंगे डबल टिक लगना शुरू हो जाएगा। सेटिंग को बंद करना है तो ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पर जो सेटिंग हमने ऑन की थी यहाँ से हमें इसे क्लिक कर देना है। WhatsApp के सामने जो सेटिंग हमने ऑन की थी इसे सिर्फ एक बार क्लिक करना है, क्रॉस का निशान हट जाएगा।
अब दोस्तों कोई भी मैसेज करेगा तो आप देख लीजिए यहाँ पर मैसेज पर डबल टिक लगेगा और जितने भी मैसेज सामने वाले ने आपको किए हैं सारे के सारे मैसेज आ जाएंगे। आप देख सकते हैं सारे के सारे मैसेज यहाँ पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर ब्लू टिक भी लग गया है। बैक आ जाते हैं यहाँ पर तो आप देखेंगे यहाँ पर भी डबल टिक लगेगा, लेकिन ग्रे कलर का डबल टिक लगेगा, आप देख सकते हैं। और इस ग्रे कलर की टिक को भी आपको हाइड करना है तो सिंपल था, जैसा मैंने आपको प्रोसेस बताया, आपको एप्लीकेशन में आना है और WhatsApp के सामने यहाँ पर इंटरनेट के बटन पर एक बार क्लिक कर देना है, क्रॉस का निशान आ जाएगा। अब दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर Single Tick लगेगा। इस तरह से दोस्तों आप किसी भी Android फोन में WhatsApp पर Single Tick को ऑन कर सकते हैं और डबल टिक को हाइड कर सकते हैं। अगर आप WhatsApp से रिलेटेड और वीडियो देखना चाहते हैं तो आपको स्क्रीन पर नजर आ रही होगी, उन वीडियोस को आप देख लीजिए। चैनल पर नए हो, ऐसी वीडियो और देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए।